Grand league, grand league, grand league, जी हाँ, ग्रैंड लीग में कल जो है लास्ट ओवर तक भाई रैंक वन पे था, सात लाख लोगों में रैंक वन पे। ऐसा टीम, ऐसा कॉम्बिनेशन सिर्फ और सिर्फ मेरे वीडियो में अगर पंटर्स का पता चल जाए, जैसे मैं बताता हूं तो आप लोग भी लगा सकते हैं। लेकिन लास्ट ओवर में वो छह रैंक पे पहुंच गया, कल के उसमें जाके आप लोग चेक कर सकते हैं। और भाई आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूं कौन-कौन से पंटर्स आपके लिए स्पेशल होंगे ग्रैंड लीग, खासकर जो आप लोग खेलना चाहते हो। ट्रम्प कार्ड पिक्स आपको ग्रैंड लीग विन करवाते हैं, क्योंकि रिस्की पिक्स जिसको कोई नहीं लिया उसको लेना ही आप लोग अगर लेते हैं तो ग्रैंड लीग में टॉप रैंक आएगा। बात करते हैं आज के वीडियो में, बहुत लेट हो गया, बहुत सारे भाई लोगों का मैसेज आ रहा था कि भाई जल्दी से वीडियो बना दो, आज कहाँ हूँ मैं, थोड़ा बिजी ज़रूर हूँ भाई, लेकिन उसी के के बीच में मैं मैच शुरू होने से पहले आपके लिए वीडियो लेके आ रहा हूँ। तो भाई इसके लिए एक लाइक कर देना, TELEGRAM पे ज़रूर जुड़ जाना, हमारा फाइनल टीम मिल जाएगा। TELEGRAM का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है, पहले कमेंट में भी मैंने पिन कर दिया। और जी हाँ, आज भी गिव अवे है, आसान सा, जब भी आप पूरा वीडियो देख लेते हैं एक कमेंट जरूर करके जाइएगा, रैंडमली एक पिक करूंगा और आपको मिल सकता है ये ब्रांड न्यू टी शर्ट आपके घर तक, एक रुपये नहीं देना है, आपके घर तक पहुंच जाएगा। ठीक है, तो ये हिस्सा जरूर लीजिएगा गिव अवे में, क्योंकि आपको कुछ नहीं करना, वीडियो तो देख ही रहो, बस कुछ भी मैसेज कर दो, कुछ भी कमेंट कर दो, क्या पता लकी डे आज आपका हो। ठीक है, फटाफट से कवर कर लेते हैं यूपी वॉरियर्स वर्सेस आरसीबी के बीच में। तो यहाँ पर से जो फेवरेट रहने वाले हैं वहां पर से बात कर लेते हैं। नॉर्मली देखो फेवरेट जो है वो आरसीबी की टीम जो है वो थोड़ा सा फेवरेट रहने वाली है। बाकी यूपी, यूपी वॉरियर्स भी अच्छे टक्कर दे रहे हैं, लास्ट दो मैच लगातार ये विन करके आए हैं। तो अगर ये विन भी करते हैं तो कौन से क्राइटेरिया होंगे, क्योंकि यहाँ पर चेजिंग बहुत ज़बरदस्त हो रहा है, और अगर चेजिंग अच्छा हो रहा है तो फिर, फिर यहाँ पर यूपी वॉरियर्स ये मैच जीत भी सकता है, क्योंकि आरसीबी को देखिए भाई लगातार कुछ मैचेस ये हारते हुए भी आ रहे हैं, तो पलड़ा थोड़ा डगमगा रहा है, फिर भी फॉर्म में नो डाउट आरसीबी के प्लेयर्स इस बार अच्छे चल रहे हैं, तो और ऑन द पेपर भी आरसीबी की टीम जो है वो फेवरेट रहने वाली है। और लास्ट मैच है बेंगलुरु में, साढ़े सात बजे ये मैच होगा। देखा जाए ये मैच किस तरीके से ये लोग करवाने वाले हैं, बल्लेबाजी पिच पे या फिर बॉलिंग पिच पे। गाइस गिव अवे में जल्दी से हिस्सा ले लेना, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक और पहले कमेंट में भी मैंने TELEGRAM का पिन कर दिया, पिन कर दिया है, पहले कमेंट में भी आप वहां से जुड़ सकते हैं। पिच की बात करें, नॉर्मली आप देख रहे हैं कुछ मैचेस में बॉलर्स अच्छे चल रहे हैं, कुछ मैच में बल्लेबाज अच्छे चल रहे हैं। ठीक है, बाकी पिच रिपोर्ट हम लोग आपको फिर TELEGRAM पे बता देंगे। चेजिंग बहुत ज़बरदस्त हुआ है इस साल, सात मैच चेज हुआ है, तो चेजिंग पे ज़्यादा सा फोकस रखिए। बाकी यहाँ पर से कुछ और खास है नहीं, यहाँ पर से बात करें आ, हाँ यहाँ पर से देख सकते हैं आरसीबी बेंगलोर ने भाई दो मैच यहाँ तीन मैच में से दो मैच जीत गए हैं और यूपी वॉरियर्स ने एक मैच यहाँ पर जीता भी है, तो दोनों का पलड़ा ठीक ठाक है। आज बात कर लेते हैं कि ग्रैंड लीग की। सबसे पहले बात करूंगा भाई ग्रैंड लीग में कौन-कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। देखो सबसे पहले पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात कर लेते हैं, अगर कोई नहीं खेल रहा कोई बात नहीं, नए आएंगे तो उसके बारे में बता देंगे। एलिसा हीली खेलने वाली, किरण नवगिरे खेलने वाली है, उसके बाद में सी अट्टापट्टू, उसके बाद में ग्रेस हैरिस है, श्वेता शेरावत है, पूनम केमनार है, दीप्ति शर्मा है, सोफी एसलटोन है, यहाँ पर से साइमा ठाकुर हैं, अंजलि शर्वनी है और राजेश्वरी गायकवाड़। सो गाइस ये आपके सामने प्लेइंग इलेवन मौजूद है। अगर यूपी वॉरियर्स की सबसे पहले बॉलिंग आता है, फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग आता है, तो फिर आप किसको ट्राई कर सकते हैं? अगर टॉस जीत कर ये बॉलिंग लेते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि चेजिंग अच्छा हो रहा है ना, चेजिंग अच्छा हो रहा है, सेकंड इनिंग में बल्लेबाजी अच्छा हो रहा है, इस कंडीशन में ये मैच भी जीत सकते हैं। तो उस कंडीशन में एक है भाई डिफरेंशियल पिक। देखो डिफरेंशियल पिक में नो डाउट ये सारे लोग रखेंगे, जो पिक होंगे कंफर्म वाले वो कौन कौन से होंगे वो पहले आप लोगों को समझा देता हूँ, फिर आप लोग ग्रैंड लीग के भी लगा सकते हो। कल भी आप लोगों ने देखा सेगन एम सी मेघना सिंह ने क्या बढ़िया विकेट निकाल के दिया। यहाँ पर से बात करते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट होंगे और ग्रैंड लीग के डिफरेंशियल होंगे। देखिए कैप्टनसी अगर, अगर मैं बात करूँ तो ये सी अट्टापट्टू पे भरोसा जता रहे हैं, ग्रेस हैरिस पे भरोसा जता रहे हैं, दीप्ति शर्मा पे भरोसा, ये तीन गेंदबाज है। साथ ही साथ में सोफी एसल्टोन इनके चार गेंदबाज है। पांचवा जो गेंदबाज है, पांचवा गेंदबाज में आपको थोड़ा डिफरेंशियल, हालांकि रिस्की जरूर होगा, तो डिफरेंशियल किसको ट्राई कर सकते हैं। देखो अंजलि शर्वानी को आप थोड़ा सा ट्राई कर सकते हो, इसको मौका मिला था। बाकी साइमा ठाकुर को तो लास्ट मैच में मौका ही नहीं मिला। वहीं पे राजेश्वरी गायकवाड़ भी इनकी इंपॉर्टेंट गेंदबाज है। तो गेंदबाज ऑलमोस्ट पांच इनके पास में अच्छे खासे हैं, तो किसी के यहाँ पर से दो दो ओवर मिल सकते हैं, किसी को एक ओवर मिल सकता है। आप चांसेस ले सकते हैं ग्रैंड लीग में। शर्वनी, ये जो अंजलि शर्वनी है, ये थोड़ा सा ग्रैंड लीग में चांस ले सकते हो, थोड़ा मौका मिल रहा है कभी कभी, लेकिन स्मॉल लीग के लिए नहीं है। क्यों? क्योंकि भाई स्मॉल लीग में इनको मौका बहुत कम ही मिल रहा है। फिर आप कहोगे भाई क्योंकि सामने वाले टीम नहीं लेके आने वाले, तो ग्रैंड लीग में इनको जरूर ट्राई करो। अंजलि शर्वनी हो गई, साइमा ठाकुर हो गई, और साथ ही साथ में यहाँ पर से बाकी कुछ नहीं, ये दोनों जनों को आप थोड़ा सा ट्राई कर सकते हो पहले इनिंग में अगर यूपी वॉरियर्स टॉस जीतकर बॉलिंग करता है। क्यों? क्योंकि हो सकता है कुछ अनप्रिडिक्टेबल और थोड़ा सा विकेट मिल जाए कभी गलत, क्योंकि इनको हिट करने की भी कोशिश करेंगे तो वहां पर भी विकेट मिल सकते हैं। बाकी देखो राजेश्वरी के सोफिया सिल्टो, दीप्ति शर्मा, ग्रेस हैरिस और सी अट्टापट्टू, ये इंपॉर्टेंट है ही है नो डाउट। बाकी बात कर लेते हैं यहाँ पर से किसका बल्ला यहाँ पर से चलने को चांसेस बन सकता है। देखो नो डाउट किरण नवगिरे की अगर मैं बात करूँ, ये परफॉर्मेंस अच्छा दे रही है, बीच बीच में अच्छा खेल रही है, तो एक ट्रम्प कार्ड यहाँ पर है किरण नवगिरे, क्योंकि बल्लेबाजी तो नो डाउट आ रहा है, यहाँ पर बॉलिंग मिले ना मिले ये अलग बात है, मिलेगा तो अच्छा कर सकते हैं यहाँ पर से, नहीं तो किरण नवगिरे ये अच्छा कर रही है, बीच बीच में अच्छा पंटर नजर आ रही है, ठीक है, तो यहाँ से इंपॉर्टेंट है। बाकी एलिसा हीली, ग्रेस हैरिस और दीप्ति शर्मा, सी अट्टापट्टू, ये कोई भी ड्रॉप नहीं करने वाला, ये तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर क्या हमारे सामने सी अट्टापट्टू को ओवर देखने को मिल रहा है। जी हाँ बिल्कुल ओवर देखने को मिल रहा है सी अट्टापट्टू का। कारण ये है, एक तो वन डाउन भी बैटिंग है और साथ ही साथ में यहाँ पर से अगर मैं बात करूँ तो स्मृति मंधाना सबसे पहले लेफ्ट हैंडी है, इन्हीं के सामने ओवर करवाने आ जाएंगे। तो अगर Smriti Mandhana no doubt safe pick small league के लिए तो अच्छी है, लेकिन जीएल में आप लोग देखें लास्ट मैच में मैंने ड्रॉप कर दिया था और भाई नहीं चली बिल्कुल भी। तो यहाँ पर से कभी कभी रिस्क भी लेना होता है, स्मृति मंधाना पे कभी कभी रिस्क ले जाओ, कभी कभी एक आध टीम में लेना पड़ता है, ठीक है। सोफी डिवाइन बैटिंग बॉलिंग दोनों करती है, तो उतना ज़्यादा सोचना नहीं है, लेना पड़ेगा क्योंकि ये राइट आर्म मीडियम है और कैप्टन जो है स्मृति मंधाना भरोसा जता रही है, ठीक है, तो इस वजह से लेना पड़ेगा। बाकी एस मेघना की बात करें, काफ़ी बढ़िया बढ़िया बल्लेबाजी कर रही है इस, इस सीजन, स्मॉल लीग के लिए ज़बरदस्त खिलाड़ी है, रखना पड़ेगा। एलिसा पेरी, ऋचा घोष, ये ऋचा घोष की बात करें तो आप लोग अगर विकेट कीपिंग सेशन में तो देखो एलिसा हीली के साथ में जा रहे हैं। सेकंड इनिंग में अगर बल्लेबाजी मिल रहा है तो ऋचा घोष पर थोड़ा सा आप रिस्क भी ले सकते हैं, ज़्यादा मौका शायद से ना मिले और यहाँ पर से टॉप ऑर्डर पे ही मैच जिता के ले गए, तो इसके जगह पे एक रिस्क लेके आप क्या कर सकते हो, एक एक्स्ट्रा गेंदबाज ले सकते हो। बाकी सोफी मोलिनक्स यहाँ पर से बात कर रहे हैं, अच्छा भरोसा जता रहे हैं, इनको क्या टीम मिल रहा है, ओवर्स मिल रहे हैं, तो मस्ट पिक होगा। इसी के बाद मैं भाई यहाँ से बात करूँ, जी गरे हम भाई ऊपर में बल्लेबाजी करने आ गई थी, प्रमोट हो गई थी, और ये भी आपको लेग ब्रेक करवाने देती है और ओवर भी करता है। तो यहाँ पर से मेन जो गेंदबाज रहने वाले हैं वो कौन कौन से हैं वो भी मैं आपको समझा दूँ, फिर मैं आप लोगों को बताता हूँ ट्रम्प कार्ड। सो गाइस पहले इनिंग बॉलिंग में तो यहाँ पर से ऋचा घोष को ले लेना, क्योंकि हो सकता है आज एलिसा हीली को देखकर ऋचा घोष को ड्रॉप कर दे कुछ लोग, तो ऋचा घोष को आप पहले इनिंग बल्लेबाजी में ले सकते हैं, ठीक है। सेकंड इनिंग में ड्रॉप कर सकते हैं। एक ट्रम्प कार्ड यहाँ हो गई, ये लोग करते हैं, इस वजह से मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, इनको ले लीजिएगा। बाकी श्रेयंका पाटिल जो है इनका शायद से नीचे में आएगा, जी करें हम फिर से ट्राई कर लेना, क्योंकि ये पहले इनिंग में बैटिंग करेगी तो थोड़ा सा पता नहीं बॉलिंग से भी कुछ पॉइंट्स मिल जाए। लेकिन हाँ यहाँ पर से बात करें उस उस कंडीशन में काफ़ी सारे ट्रम्प कार्ड्स होंगे, जैसे यहाँ पर से आशा शोभना ये कुछ ओवर करवा रही है, लेग ब्रेक करवा रही है। आप देखिए सारे राइट हैंड या सी अट्टापट्टू लेफ्ट हैंड कॉम्बिनेशन आ गया, और साथ ही साथ में दीप्ति शर्मा भी लेफ्ट हैंड है, तो इसके चलते थोड़ा सा आपको लेग ब्रेक में शोभना आशा शोभना का यहाँ पर से बॉलिंग दिख सकता है। साथ ही साथ में आपको यहाँ पर से और किसका दिख रहा है, इसका तो ओवर कंफर्म थोड़ा सा दिखने वाला है। अच्छा, और श्रेयंका पाटिल का भी दिख सकता है लेफ्ट हैंड के सामने, अगर ये विकेट ना दिखे तो एक दो ओवर इनका भी दिखेगा। सोफी मोलिनेक्स के भी ओवर दिखने वाले हैं। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो ट्रम्प कार्ड पिक है वो कौन से हैं, जो नजर नहीं रख रहे हैं लोग और अनदेखा कर रहे हैं वो कौन है। दोस्तों अनदेखा एक खिलाड़ी पे और हो रहा है, वो कौन है। अगर देखो पहले इनिंग में बैटिंग आया तो हम लोग ऋचा घोष के साथ में जाएंगे। अगर आरसीबी ने बॉलिंग लिया, अगर आरसीबी ने बॉलिंग लिया तो एक ट्रम्प कार्ड और है वो यहाँ पर से मौजूद है, जो कि रेणुका ठाकुर है। आप फिर ऋचा घोष की जगह पर रेणुका ठाकुर को आप जगह दे सकते हैं। कारण यह है कि इसने एक देखो बहुत अच्छे आंकड़े नहीं है, लेकिन चेजिंग अच्छा हो रहा है इसके कारण ही, क्योंकि पहले इनिंग में बॉलिंग अच्छा हो रहा है, दूसरे इनिंग में तो कुछ भी नहीं हो रहा। तो आप थोड़ा सा अगर लेना चाहते हैं यहाँ पर से रेणुका ठाकुर को, रेणुका सिंह ठाकुर को इनको जगह दे सकते हैं। ये एक ट्रम्प है, ऋचा घोष एक ट्रम्प कार्ड है यहाँ पर से, बाकी तो सारे लोग ले ही रहे हैं। ये भी भाई शोभना आशा मेघना को भी रख लीजिएगा, ड्रॉप मत कीजिएगा, ये बेहतरीन प्लेयर्स हैं जो परफॉर्मेंस दे रहे हैं। यहाँ पर से बात करें और यहाँ पर से कुछ खास नहीं, यहाँ पर से बॉलिंग में तो यार इस टीम की तरफ से मैं ज़्यादा ढूंढ ही नहीं रहा हूँ, मैं ज़्यादा ढूंढ रहा हूँ आरसीबी की तरफ से, फेवरेट टीम है तो यहीं पर ज़्यादा हम लोग रिस्क लेने की कोशिश करेंगे जहाँ पर परफॉर्मेंस आने की भी चांसेस रहने वाला है, ठीक है। बाकी यहाँ पर से बात करें स्मृति मंधाना सेफ पिक है भाई, आ, फिर भी अगर मैं बात करूँ चेजिंग में काफ़ी अच्छा कर ही रही है, नो डाउट बेहतरीन चेज। पहले इनिंग में अगर बॉलिंग आए ना तो आप फिर भी नहीं, पहले इनिंग में बॉलिंग मिले, पहले इनिंग में अगर बल्लेबाजी मिले और तो फिर थोड़ा सा आप लोग देख लेना, एक आध टीम में ड्रॉप कर देना। बाकी स्मॉल लीग के लिए बहुत बढ़िया खिलाड़ी है, ग्रैंड लीग में एक आध में जरूर ड्रॉप कर देना, हो सकता है शुरुआत में, क्योंकि पिछले साल भी देखो नहीं चला था, लास्ट मैच में भी नौ रन बना के आई है, मगर इस साल फिर भी दो पारी बहुत बढ़े गए हैं, इस वजह से स्मॉल लीग के खिलाड़ी हैं, एक स्मॉल लीग में रखेंगे। सोफी डिवाइन नो डाउट दोनों ही टीम में रह रही हैं अपने टीम में। एक आध टीम में अगर आप स्मृति मंधाना को लेना पड़ रहा है मजबूरी में और जिसको ड्रॉप करना है, फिर आप चाहो तो सोफी डिवाइन को भी ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन ये परफॉर्मेंस देती है, मैं इतना ही कहूँगा। और एस मेघना भाई रेगुलरली अच्छा कर रही है भाई, हर मैच में परफॉर्मेंस मस्ट है, पिक है स्मॉल लीग में मेरे कंफर्म रहने वाली है। एलिसा पेरी कंफर्म रहने वाली है, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस। ऋचा घोष थोड़ा सा हम लोग वो डिफेंड करेंगे, ट्रंप कार्ड बनाने की कोशिश करेंगे। सोफी मोलिनेक्स की बात कर लेते हैं यहाँ पर से भाई, अपने टीम में रहने वाली है अभी के लिए। श्रेयंका पाटिल बाद में सोचेंगे भाई, ठीक ठाक विकेट टेकिंग नेचर की है, पहले इनिंग में अगर बल्लेबाजी मिल रहा है तो थोड़ा सा बैटिंग से उम्मीद कर सकते हैं, बॉलिंग से फिर भी नहीं है, ठीक है, थोड़ा सा रिस्क ले ही सकते हो। और सिमरन दुल बहादुर भाई देखो पिक तो उतनी अच्छी है नहीं, लेकिन चार मैच में दो विकेट निकाल भी दी हैं, अगर बॉलिंग मिलता है तो अच्छी रहेंगी ट्रम्प कार्ड, लेकिन वही है आरसीबी की पहले बॉलिंग आए और उसमें आप सिमरन दिल बहादुर को थोड़ा सा ट्राई कर सकते हो, इतना ही कहूँगा, लेकिन रिस्क ही बहुत है, मिलना चाहिए बस यही चीज़ है कहूँगा। और ना मिले तो फिर क्या, अगर मिल गया तो फिर कहोगे अरे भाई यार इसको ओवर मिल रहा आपने कहा था, ना मिले तो कहोगे यार क्या बात करा था वो, उसको तो ओवर ही नहीं, कैप्टन क्या सोच रहा मुझे क्या पता भाई क्या सोच रहे हैं, ठीक है, चांसेस मिलेगा तो अच्छा है, रखेंगे दोनों ही टीम कंडीशन में। आशा शोभना को अभी के लिए ड्रॉप करके रखें, बाकी रेणुका ठाकुर की बात करें तो ये अपने पंटर पिक हो सकती हैं आज के मैच में, हालांकि दस मैच में तीन ही विकेट निकाली, लोग जो है सोच नहीं रहे हैं, आ, लेकिन इस वेन्यू पे देख सकते हैं चार मैच में दो विकेट निकाल चुके हैं, तो थोड़ा सा ट्राई कर सकते हैं, शुरुआत में ना स्विंग करवाना जानती है और जो चार चार ओवर करवा रही है तो बढ़िया ही है। हीली की बात करें बढ़िया है भाई, रिसेंट परफॉर्मेंस बढ़िया आ रहा है, रखेंगे। किरण नवगिरे भी आप देखिए तो हेड टू हेड में दो मैच में तेईस रन जरूर है, आप थोड़ा सा ड्रॉप भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि कंफर्म रखना है स्मॉल लीग में या ग्रैंड लीग में, आप चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो किरण नवगिरे को, लेकिन परफॉर्मेंस अच्छा आ रहा है। अगर बल्लेबाजी पिच है तो मस्ट पिक है, नहीं तो फिर आप ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। अट्टापट्टू जरूर रखेंगे यहाँ पर से, गिरी हैरिस जरूर रखेंगे यहाँ पर से, श्वेता को अभी नहीं लेना है अपने टीम में, पूनम केनार को अभी के लिए नहीं जगह दे रहा हूँ, दीप्ति को रखना पड़ेगा, दीप्ति हमारी टीम में, सोफी हेसलटोन अपनी जगह पे है, बाकी अपने साइमा ठाकुर जैसे कि मैंने बोला डिफरेंशियल ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अब भाई मौका नहीं मिल रहा, तीन मैच में ऑलरेडी जीरो विकेट में है। आ, अंजलि शर्वानी को थोड़ा सा ओवर जरूर मिल रहा है क्योंकि ग्यारह मैच में इन्होंने पांच विकेट निकाले, तो ये एक ट्रम्प कार्ड हो सकती है, देख लीजिएगा थोड़ा सा, अगर पहले इनिंग में यूपी का बॉलिंग आ रहा है तो आप थोड़ा ट्राई कर सकते हो। गायकवाड़ की बात करें काफ़ी बेहतरीन पिक है, सेकंड इनिंग के लिए काफ़ी बढ़िया रह सकती है, बाकी हम लोग बाद में देख लेंगे। अब बात कर लेते हैं अपने टीम कॉम्पोजिशन की, टीम क्या रहने वाला है। दोस्तों ये आपके सामने स्क्रीन पे मैंने टीम दिया है, क्या चेंजेस करने वाला हूँ उसके बारे में मैं बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले तो मैंने आप लोगों को बताया, लोग जो है सोचते हैं ये सेफ टीम है और सेफ टीम के साथ जाना पसंद करते हैं, नो डाउट सेफ टीम है, एलिसा हीली यहाँ पर से रहने वाली है, जी हैरिस रहने वाली, सी अट्टापट्टू, दीप्ति शर्मा और एस एल टून, ये इनकी मेन बॉलर है और साथ ही साथ में मेन बैट्समैन भी है और इंपॉर्टेंट है जो कि यूपी की तरफ से। बाकी आरसीबी की तरफ से देखो लोग क्या करेंगे, स्मृति मंधाना, एस मेघना, ये अच्छी चॉइस है, मना नहीं कर रहा हूँ, ये रखेंगे। E Perry, Sophie Devine, S Molineux ये रखेंगे, जी ग्रेहम भी रखेंगे। आप जो ग्रैंड लीग खेल रहे हो, ग्रैंड लीग में आपको क्या करना है, थोड़ा सा रिस्क लेना है, वो किस पे लेना है, या आप ऑलराउंडर सेशन में अगर सोफी डिवाइन और स्मृति मंधाना किसी एक पे लेना चाहते हैं, इन पे अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो लेकर, या फिर मिडल ऑर्डर्स के जैसे कि अगर मैं बात करूं एस मोलिनक्स है, इनको अगर रिस्क पे लेना चाहते हो तो लेके यहाँ पर से ट्राई कर सकते हो रेणुका सिंह को। ध्यान में रखिएगा रेणुका सिंह या फिर जी ग्रेहम को थोड़ा ड्रॉप करके आप रेणुका सिंह को ले सकते हो, वो आपकी मर्जी, आप किसको ड्रॉप करके रेणुका सिंह को ले रहे हो, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ट्रंप कार्ड पिक हो सकता है अगर पहले इनिंग में बॉलिंग आए, ठीक है। बाकी तो सेफ टीम के साथ में ही जाना सही रहेगा, अपने वुमेन्स मैच में ज़्यादा कुछ रहता नहीं है भाई, सभी का ऑलमोस्ट सेम सेम टीम्स आ जाता है, एक एक पॉइंट से भाई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नज़र आ जाता है। बाकी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात कर लेते हैं। कैप्टनसी दोस्तों यहाँ पर से काफ़ी अच्छी चॉइस रहने वाली है जी हैरिस पे, और यूपी वॉरियर्स जरूर भरोसा जता रहे हो, बैटिंग बॉलिंग दोनों ही अच्छा कर रही है, सी अट्टापट्टू अच्छा कर रहे हैं, लेकिन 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 यहाँ पर से एक और अच्छी चॉइस है आज के मैच में, वो है ई पेरी। बार बार कहूँगा ये प्यारी लड़की प्यारी है, बहुत प्यारी है, अच्छा खासा करके जाती है और बहुत बार मैच विन भी करवाती है, तो ई पेरी को आपको डिफरेंशियल आपको रखना है, ठीक है। सी अट्टापट्टू, जी पेरिस और ई पेरी, इन तीनों पे मैं ज़्यादा से ज़्यादा सो, सोच रहा हूँ। बाकी देखो यहाँ पर से बात करें तो सोफी डिवाइन भी एक अच्छी चॉइस है, लेकिन वो क्या होगा फिर चेजिंग वाले सिचुएशन में आप रख सकते हैं, मतलब पहले आरसीबी ने बॉलिंग लिया उस कंडीशन में आप थोड़ा कैप्टनसी भी ट्राई कर सकते हो। तो ये चार चीज प्लेयर्स जो हैं ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। डिपेंड ये करता है कि आप कैप्टन वाइस कैप्टनसी किसको कर रहे हैं, रोटेट करिए ज़्यादा से ज़्यादा, एक आध खिलाड़ी का चेंजेस कीजिए, जो जो मैं ट्रम्प कार्ड बोला हूँ। बस दोस्तों इसी के बीच में आपका खेल हो जाएगा, ठीक है। <laughs> चलिए, अच्छा लगा वीडियो तो पसंद कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और भाई जाने से पहले एक चीज़ बता दूं, TELEGRAM पे ज़रूर अपना नाम देख लीजिएगा, क्या पता आप एक लकी विनर हो और आपने देखा ही नहीं है। तो TELEGRAM पे मैं पोस्ट कर दूंगा लकी विनर्स का नाम, जल्दी से जाके जुड़ जाइए। TELEGRAM का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है, पहले कमेंट में मैंने पिन कर दिया है, और कमेंट सेशन में ज़रूर कुछ ना कुछ कमेंट करके जाओ, कुछ भी करके जाओ, लेकिन करके जाओ, क्या पता आज आपका लकी डे हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। टाटा बाबा, जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।